कांग्रेस सांसद Rahul Gandhi आज फिर ED के सवालों का सामना कर रहे हैं। नेशनल हेराल्ड से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में ED ने कल राहुल से पूछताछ की थी। कांग्रेस ने एक बार फिर मोदी सरकार पर राहुल को परेशान करने का आरोप लगाया है। कहा है कि ED मोदी सरकार के इशारे पर राहुल को निशाना बना रही है। तो क्या वाकई ED राहुल को निशाना बना रही है? देखते हैं ये रिपोर्ट।
प्रवर्तन निदेशालय ने कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi से नेशनल हेराल्ड मामले में सोमवार को चौथी बार पूछताछ की। मनी लॉन्ड्रिंग केस में करीब बारह घंटे की पूछताछ के बाद कांग्रेस नेता सोमवार रात को ED दफ्तर के बाहर निकले। ED आज फिर राहुल से पूछताछ कर रही है। ED राहुल से अब तक चार दिनों में बयालीस घंटे से ज्यादा पूछताछ कर चुकी है। आपको बता दें कि जांच एजेंसी ने इस मामले में कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी को भी तेईस जून को पेश होने को कहा है। सोनिया गांधी को सोमवार को ही अस्पताल से छुट्टी मिली है। डॉक्टरों ने उन्हें कुछ दिन आराम करने की सलाह दी है। ऐसे में अभी ये साफ नहीं है कि वो पूछताछ के लिए पेश होंगी या नहीं। इससे पहले उन्हें आठ जून को पेश होना था, लेकिन कोरोना संक्रमित होने की वजह से वो नहीं जा पाई थी। Rahul Gandhi सोमवार को ग्यारह बजे एपीजे ED मुख्यालय पहुंचे थे। करीब साढ़े चार घंटे की पूछताछ के बाद दोपहर करीब साढ़े तीन बजे वो लंच के लिए बाहर निकले। शाम साढ़े चार बजे वो एक बार फिर ED दफ्तर पहुंच गए और रात बारह बजे तक मौजूद रहे। ED इस मामले में पिछले हफ्ते Rahul Gandhi से लगातार तीन दिन तक पूछताछ कर चुकी है। तेरह जून को दस घंटे, चौदह जून को ग्यारह घंटे और पंद्रह जून को नौ घंटे पूछताछ की गई है। सोमवार को भी ED ने करीब बारह घंटे पूछताछ की है। ऐसे में प्रवर्तन निदेशालय के अधिकारी अब तक Rahul Gandhi से बयालीस घंटे से ज्यादा पूछताछ कर चुके हैं। ED की माने तो मामले की जांच जारी रहेगी। अब तक हुई पूछताछ में ED अधिकारी राहुल के जवाबों से संतुष्ट नहीं है। वहीं Rahul Gandhi ने कहा, लगता है कि अब यहां रोज आना पड़ेगा क्योंकि पूछताछ लंबी चलेगी। नेशनल हेराल्ड केस में राहुल के अलावा सोनिया गांधी, सुमन दुबे और सैम पित्रोदा भी आरोपी हैं। दो आरोपी ऑस्कर फर्नांडिस और मोतीलाल बोरा का निधन हो चुका है। ED के इस तरह पूछताछ से अब कई सवाल खड़े हो रहे हैं। क्या वाकई ED राहुल को बीजेपी सरकार के इशारे पर परेशान कर रही है? क्या बीजेपी सरकार Rahul Gandhi से डरती है? वहीं कांग्रेस का विरोध प्रदर्शन आज भी जारी रहने वाला है। DB Live की रिपोर्ट।